आखिर क्या है mata vaishno devi और भगवान श्री राम की प्रेम कहानी? आखिर क्यों mata vaishno devi भगवान श्री राम से विवाह करना चाहती थी? आप देख रहे हैं jainendra kumar channel. तो चलिए अब करते हैं ज्ञान की बात। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। साथ ही कमेंट बॉक्स में jai maa vaishno devi और जय श्री राम अवश्य लिखिएगा। उत्तर भारत में हिंदुओं के प्रमुख तीर्थ स्थान vaishno devi के बारे में सभी हिंदू जानते हैं। जम्मू के त्रिकुटा पर्वत पर mata vaishno devi की एक भव्य गुफा बनी हुई है और उस गुफा में प्राकृतिक रूप से तीन पिंडियाँ बनी हुई हैं। ये तीनों पिंडियाँ देवी सरस्वती, देवी लक्ष्मी, देवी काली की हैं। vaishno devi की यात्रा करने वाले सभी भक्तों को इस छोटी सी गुफा में होकर इन्हीं पिंडियों के दर्शन करने होते हैं। लेकिन फिर भी इस गुफा को mata vaishno devi की गुफा कहा जाता है। वास्तव में यहाँ माता वैष्णो की ना तो कोई पिंडी है मौजूद है और ना ही कोई मूर्ति या छब, बल्कि कहा जाता है कि माता वैष्णो यहाँ अदृश्य रूप में मौजूद हैं और इसी वजह से इन्हें vaishno devi तीर्थ कहा गया है। लेकिन आखिर mata vaishno devi और भगवान श्री राम की प्रेम कहानी किस तरह से जुड़ी हुई है? क्या मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने mata vaishno devi से प्रेम किया था? क्या आज तक mata vaishno devi सिर्फ और सिर्फ त्रिकुटा पर्वत पर भगवान श्री राम का इंतजार कर रही हैं और उन्हीं के लिए कुंवारी हैं? दरअसल इसके पीछे एक खास पौराणिक कथा है जो मार्कंडेय पुराण में बताई गई है। यह कथा भगवान श्री राम और माता त्रिकुटा की प्रेम कथा है। बताया जाता है कि माता त्रिकुटा यहाँ अदृश्य रूप में भगवान श्री राम के उस वचन के पूरा होने का इंतजार कर रही हैं जो भगवान श्री राम ने लंका से लौटते समय देवी त्रिकुटा को दिया था। मार्कंडेय पुराण के अनुसार जब त्रेता युग में भगवान श्री राम का जन्म हुआ तब उसी समय धर्म की रक्षा के लिए भगवान विष्णु के अंश से एक कन्या का जन्म जन्म दक्षिण भारत के राम राम सरोवर तट पर पंडित रत्नाकर के घर हुआ। लेकिन कन्या के जन्म से पहले ही रत्नाकर ने प्रभु से वचन लिया कि यह कन्या जो कुछ भी करेगी उसे रोका नहीं जाएगा। इस कन्या का नाम त्रिकुटा रखा गया। जब ये कन्या नौ वर्ष की हुई तब इन्हें पता चला कि भगवान विष्णु ने राम के रूप में अवतार लिया है और तभी देवी त्रिकुटा ने अपने पिता की आज्ञा से समुद्र के किनारे श्री राम को पति के रूप में पाने की तपस्या शुरू कर दी। रावण ने जब माता सीता का हरण किया और जब भगवान राम माता सीता को ढूंढ ढूंढते हुए रामेश्वर तट पर पहुंचे तब श्री राम और देवी त्रिकुटा की पहली मुलाकात हुई और श्री राम के दर्शन करते ही देवी त्रिकुटा ने राम को पति रूप में प्राप्त करने की इच्छा को प्रकट किया। लेकिन भगवान श्री राम ने देवी त्रिकुटा से कहा कि मैंने अपने इस अवतार के में एक पत्नी व्रत रहने का वचन लिया है और मेरा विवाह सीता से हो चुका है। यहाँ मैं अपनी पत्नी सीता को रावण से कैद और मुक्त कराने के लिए आया हूँ, इसीलिए मैं आपसे विवाह नहीं कर सकता। लेकिन देवी त्रिकुटा अपने पर अड़ी रही और जब बहुत प्रार्थना करने के बाद श्री राम उन पर उनका उत्तर ना दे दे पाए, तब श्री राम ने देवी त्रिकुटा से कहा कि अभी वह अपनी पत्नी सीता को मुक्त करा, कराने लंका जा रहे हैं, लेकिन रावण को परास्त करके और माता सीता को वापस लेकर जब वहाँ लंका से लौटेंगे और अगर लंका से लौटते समय आप उनको पास आए आएंगे, तब यदि देवी त्रिकुटा श्री राम को पहचान लेती हैं तो वो उनसे विवाह कर लेंगे। श्री राम का यह वचन सुनकर देवी त्रिकुटा प्रसन्न हो गई और तपस्या में लीन होकर श्री राम के आने का इंतजार करने लगी। लंका से लौटते समय श्री राम ने अपने वचन का पालन किया और देवी त्रिकुटा के पास आए, लेकिन भगवान श्री राम की माया की वजह से देवी त्रिकुटा उन्हें पहचान नहीं सकी। तब भगवान श्री राम ने देवी त्रिकुटा को वचन याद दिलाया, लेकिन तभी देवी त्रिकुटा दुख से भर गई। त्रिकुटा के दुख से को दूर करने के लिए भगवान श्री राम ने उन्हें <clears throat> बताया कि देवी त्रिकुट पर्वत पर एक दिव्य गुफा मौजूद है और उस गुफा में तीनों महाशक्तियाँ महासरस्वती, महालक्ष्मी और महाकाली पिंडी रूप में विराजमान हैं। अगर देवी देवता भी वैष्णवी के रूप में उस गुफा में जाकर उनकी प्रार्थना प्रतीक्षा करती हैं तो तब कलयुग में जब वह अपना अंतिम अवतार यानी कि कली अवतार लेंगे तब वह उनसे विवाह जरूर करेंगे। तब तब तक वह धर्म का पालन करने वाले भक्तों की मनोकामना को पूरा करेंगे। श्री राम ने अपने वचन के साथ महावीर बजरंगबली हनुमान जी को भी उनकी सेवा में रहने का आदेश दिया और धर्म की रक्षा में उनकी सहायता करने के लिए कहा। इसलिए आज तक हनुमान जी को अजर अमर माना गया है। भगवान श्री राम के आदेश से ही आज भी वैष्णो माता त्रिकुट पर्वत में mata vaishno devi गुफा में अदृश्य रूप में उनकी प्रतीक्षा कर रही हैं और अपने दरबार में आने वाले भक्तों के हर दुख को दूर कर उनकी झोली में खुशियां भरती हैं। तो ये थी भगवान श्री राम और माता वैष्णो देवी की प्रेम कहानी, तो अब तक अधूरी है। और माता वैष्णो आज भी कुंवारी वैष्णो गुफा में श्री राम की प्रतीक्षा में है, लेकिन जल्द ही भगवान विष्णु कलयुग में कलयुग के अंत में कल कल की अवतार लेंगे, जो स्वयं भगवान श्री राम ही अवतार होगा और तब तक त्रिकुटा की की प्रतीक्षा खत्म होगी और उन उनके बाद ही त्रिकुटा से स्वयं कल की अवतार विवाह करेंगे। तो अगर दोस्तों आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो।